हाई फ्रेंड मैं सेल्फ जेडी और यूटूब चैनल जेडी करजी फिजिक्स और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं टू साइन्स एक्सरेमेंट जो इजली आप घर पे कर सकते हैं और दोनों ही साइन्स एक्सरेमेंट सर्फेस टेंशन के उपर डिपेंडेंट चलो स्टा पानी है और सेंपू है और एक हमने घागा लिया ठीक है तो सबसे पहले हम सर्फेस टेंशन के बारे में देखेंगे कि क्या सर्फेस टेंशन वास्ताव में पानी पर लगता है या नहीं लगता इसको देखते हैं इसके लिए अपने क्या करना पड़ेगा इस थाली के अंद पर इस तरह से विवस्तित हो जाए वद्स को फूरुप से black paper निया कि उंगली के उपपर हम क्या करते हैं साबून या कोई बिशन्पू जो है उसको लेंगे और इसके सेंट्र में टच्य करते हैं और फिर देखते हैं क्या मैजिक होगा देखे हमने उगली पर थोड़ा सा सेंपू ले लिया है और इसको थोड़ा सा मरव करेंगे और अब हम इसको में अंदर टुस्ट करेंगे देखाओ देखेओ और इस area के अंदर हमारे पास जो surface tension है वो ज्यादा लग रहा है इसलिए सारी जो black paper है वो चार तरफ क्या हो जाती है दूर दूर हो जाती है और center में कोई भी black paper नहीं बसता तो यह पानी के उपर जो thermakol के में टुकड़े डाले हैं यह randomly गूम रहे हैं हम इसको और randomly कर दे थोड़ा दूर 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 सबको देखिए इस तरह से अब यह कोई भी पास नहीं randomly क्या कर रहे हैं गूम रहे हैं मैंने अपनी उंगली के उपर थोड़ाशा sample लगाया है जैसे मैं उंगली इसके center में लगाऊंगा तो बूम सब दूर दूर और इस जगह को क्या कर देंगे खाली कर देंगे देखें देखो तो इस सब के सब क्या हो जाते हैं धीरे धीरे दूर यह नहीं कि इस center को क्या कर दिया है खाली कर दिया यह जो जगह है वो खाली हो गई है रिजन, simple science है इस center के उपर हमने जैसे sample लगाया है, इस sample के कारण इस center का क्या हो गया है, हमारे पास surface tension कम हो गया है और जैसे इस area का surface tension कम होता है, तो यह जो पूरा thermakol seat है, वो धाले के चारो तरफ चला जाता है, इस तरह से और यदि मेरा वीडियो आपको पसना है तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करेंगे